तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपने S S C C G L दो हज़ार उन्नीस का फॉर्म आपने भर दिया होगा और आप लोगों ने अपनी तैयारी भी शुरू कर दी होगी। आप सब लोगों का अपना स्ट्रेटजी होगा, लेकिन यहाँ पे कुछ बच्चों के साथ इश्यूज यहाँ पे हो सकते हैं। वैसे बच्चे जो फॉर्म भरने के बाद अब तैयारी शुरू करने वाले हैं, या वैसे बच्चे जो पहले से तैयारी शुरू कर दिया था उन्होंने, लेकिन उन्हें ऐसा अब लगता है कि जो उनकी स्ट्रेटजी थी, उनकी प्लानिंग थी, वो अब फेल होती हुई नज़र आ रही है उन्हें। तो वैसे बच्चों के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ जो अपनी स्ट्रेटजी बना चुके हैं और तैयारी कर रहे हैं, उन्हें वेल एंड गुड, वो बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से, अपनी तैयारी आप कंटिन्यू रखिए। लेकिन जो थोड़े बहुत कंफ्यूज्ड हैं, इशूज़ हैं उनके दिमाग में, क्या करना है कैसे करना है, उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। यहाँ मैं स्ट्रैटेजी नहीं बनाऊँगा, स्ट्रैटेजी सबकी अलग अलग होती है, अपने रूटीन के हिसाब से, अपनी टाइमिंग के हिसाब से सबकी स्ट्रैटेजी होती है। लेकिन हर एक स्ट्रैटेजी में कुछ कॉमन बातें होती हैं, किन किन चीज़ों का आपको ज़रूर से ज़रूर ख्याल रखना है, उसके बारे में मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ। मैं हूं विशाल, बिना देर किए शुरू करते हैं इस वीडियो। दोस्तों सबसे पहला जो चैलेंज सामने आता है वो है पढ़ाई का, कि अगर पढ़ाई करनी है, तैयारी शुरू करनी है तो किसी से पढ़ना पड़ेगा अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं कर पाते हैं तो। तो अगर आप बिगिनर हो तो आपको एक गाइडेंस, एक मोटिवेशन, एक कोचिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो जहाँ तक कोचिंग की बात है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि बहुत सारे आजकल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जैसे कि करियर will हो गया, अनअकैडमी प्लस हो गया, और भी यानी कि राकेश यादव की जो भी है, तो बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्सेज रन कर रहे हैं और फीस भी काफ़ी नॉमिनल है। ऐसा आप सोचोगे कि मुझसे पैसे खर्च करने ही नहीं है तो फिर आप लॉस में रहोगे। बहुत सारे हर प्लेटफॉर्म पे इस टाइम पे नया बैच स्टार्ट होने वाला है या हो चुका है, आप किसी से भी ज्वाइन कर सकते हो। और अगर मैं टीचर्स की बात करूँ कि क्या आप जज कैसे करोगे टीचर्स को, तो YouTube is the best platform, वहाँ से आप टीचर्स की क्वालिटी को जज कर सकते हो, उसके बाद उनके कोर्सेज आप परचेस करो। ये मैं मेरा पर्सनल सजेशन है। एक बात यहाँ पे मैं और कहना चाहूँगा, किस एजुकेटर से पढ़ें, कौन सा बेस्ट एजुकेटर है। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि S S C C G L के लिए कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट कोई एजुकेटर नहीं है जो ये कहे कि ये बेस्ट है, इसके अलावा कोई नहीं है। मैं आपको बताता हूँ कि जब मैं तैयारी कर रहा था, मैं इतने छोटे छोटे एजुकेटर से मैंने पढ़ा है, मुझे बड़ा एजुकेटर से पढ़ने में पता ही मज़ा ही नहीं आता था, मैंने छोटे छोटे एजुकेटर से ही कॉन्सेप्ट से मैंने सीखे हैं। तो मैं आपको ये कहूँगा दोस्तों कि जिस एजुकेटर से आपका रेजोनेंस हो, जिससे आप कनेक्ट कर पाओ, जिससे आपको मज़ा आए पढ़ने में, समझ पा रहे हो, उसी के कोर्सेज परचेज करना, उसी के साथ आपको आगे चार महीने बिताने हैं तो बहुत ज़रूरी है कि उसके साथ आप कंफर्टेबल हो। मार्केट में बहुत सारे लोग चलते रहते हैं, किसी की पॉपुलैरिटी अच्छी है, किसी का पढ़ने का वो अच्छा है, जो भी है, लेकिन आपको जो बेस्ट लगता है आप उसी को चुनो, वही आपके लिए सबसे अच्छा होगा। यहाँ पे कोई बेस्ट टीचर नहीं होता, बेस्ट कोर्स नहीं होता, बेस्ट एजुकेटर कुछ भी नहीं होता, सब आपके हिसाब से आपके रेस्पेक्ट में होता है। दोस्तों जो अगली इंपॉर्टेंट बात आती है वो आती है बुक्स की, कौन से बुक्स फॉलो करें अगर हमें अच्छे अच्छे से अच्छा स्कोर करना है तो S S C C G L दो हज़ार उन्नीस में। तो दोस्तों मैं आपको ये बता देता हूँ कि देखिए अभी तीन से चार महीने हैं, ठीक है। जो भी प्रीवियस ईयर पेपर की बुक आती है, मैथ्स की बुक इतनी मोटी होती है किरण की, इंग्लिश की भी ऑलमोस्ट उतनी ही मोटी होती है, ठीक है। क्या आप तीन चार महीने में पूरे बुक को ख़त्म कर सकते हो? प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे एक तरकीब बताता हूँ, थोड़ा सा एक कंसेप्ट दिमाग मैं आपके डालता हूँ आपके दिमाग में एक।
देखिए, या तो आप उन्हीं बुक्स को फॉलो करिए और तीन चार महीने में आप जितना फॉलो कर सकते हैं उतना ही फॉलो कीजिए, ठीक है। या मैं आपको कहूँगा कि पिछले एक दो साल का ही प्रीवियस ईयर लेके आइए, सत अठारह का, सत्रह का, सोलह का, और इसी को आप अच्छे से बनाइए। ये दो ऑप्शंस हैं। मैं आपको बताता हूँ कि प्लस माइनस क्या है दोनों ऑप्शंस में। अगर आप मोटी वाली बुक को बनाते हो हाफ, वहाँ पे आपने बनाया हाफ, हाफ बनाने से दिक्कत क्या होती है दोस्तों, आप क्वेश्चंस भरे ही आपने बहुत ज़्यादा पकड़ लिए, लेकिन आपने हर टाइप के क्वेश्चंस आपने नहीं किए हैं अभी। जब तक आप पूरा क्वेश्चन नहीं करोगे तब तक आपका सारा टाइप कवर नहीं होगा। वहाँ पे क्या होगा, आप एक, एक तो आपने टाइम बहुत दिया, प्रैक्टिस आपकी होगी, लेकिन कुछ टाइप आपके छूटेंगे ही छूटेंगे। आपको एग्जामिनेशन हॉल में घुसने से पहले आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी आपको फील हो जाएगी। तो अगर आप में के अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है, और आपको मैं बता देता हूँ कि S S C C G L जो एग्जाम है वो पूरा का पूरा गेम जो है वो कॉन्फिडेंस का ही होता है। चाहे पता नहीं कैसे आप जैसे भी कॉन्फिडेंस डेवलप कर सकते हो करो, वही आपको एग्जामिनेशन में सक्सेस दिलाता है। अगर नहीं कर पा रहे हो तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। तो अगर आप वो काम करोगे, अगर आपने बुक कंप्लीट नहीं कर रखा है तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपने सोलह सत्रह अठारह पिछले दो तीन साल के ही प्रीवियस ईयर वाली बुक खरीदी तो वो पतली बुक है, वो आप आराम से तीन चार महीने में ख़त्म कर लोगे। तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ मैंने मेरी बुक ख़त्म मैंने की है, मेरे सारे कंसेप्ट मैंने पढ़े हुए हैं, तो कॉन्फिडेंस के साथ आप जाओगे एग्जाम देने। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि पिछले दो तीन साल के ही क्वेश्चन आप जाके उठाइए। अगर पहले से आप तैयारी कर रहे हो फिर फिर अलग बात है, आपके पास टाइम होगा तो आप पूरी बुक बना सकते हो। लेकिन फिलहाल अभी के लिए मैं कहूँगा कि आप सोलह सत्रह अठारह वाली प्रीवियस ईयर पेपर ही खरीदो। अब दोस्तों बहुत लोग ये सोच के कंफ्यूज होते हैं कि स्ट्रेटजी क्या बनाए सब्जेक्ट वाइज। तो मैंने आपको इंग्लिश पे, मैथ्स पे और जीके पे मैंने आपको वीडियोस दे रखी है कि इन सब की स्ट्रेटजी कैसे आपको करनी है। सबका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। वो स्ट्रेटजी ऑलमोस्ट सेम है, कोई फ़र्क नहीं है। टाइम कम होने से स्ट्रेटजी में कोई फ़र्क नहीं होता है। प्रीवियस पेपर पे फोकस करना है और भी काफ़ी सारे एलिमेंट्स हैं जो मैंने सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज मैंने वहाँ पे बताए हैं, तो वो जाके आप वहाँ पे देख सकते हैं। स्ट्रेटजी में कोई खास बदलाव आपको करने की ज़रूरत नहीं है। जो बच्चे मुझे पहले से फॉलो कर रहे होंगे उन्हें कोई दिमाग में कन्फ्यूजन नहीं होगा। मैंने एक एक पॉइंट पे बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, वो अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। अगर आप लोग नए हो तो उन सारी वीडियोज़ को जाके आप देख सकते हो। स्ट्रेटजी में कोई बदलाव करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब दोस्तों बहुत लोग ये सोचते हैं कि अगर सी जी एल निकालना है तो रूटीन क्या करें। अगर हम इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनना है, कस्टम इंस्पेक्टर बनना है, सी बी आई ज्वाइन करनी है, ये करना है, वो करना है, तो रूटीन कैसे करें कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग पढ़ पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर पाएँ। दोस्तों आप ये बताइए, कोई एक स्टूडेंट है जिसका काम सिर्फ पढ़ना है, एक स्टूडेंट है जो पार्ट टाइम जॉब करता है, एक स्टूडेंट है जो फुल टाइम जॉब करता है, क्या उन तीनों का सेम रूटीन हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता है। तो मैं आपको ये बताता हूँ दोस्तों कि अगर कोई भी लड़का जो सी जी एल निकालता है, रूटीन ये कोई मैटर है ही नहीं। रूटीन सबका अलग अलग होता है, अपने हिसाब से होता है, अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से होता है। एक बंदा का जो सिचुएशंस हैं वो दूसरे से मैच नहीं कर सकता है, आप किसी से भी हंड्रेड परसेंट रिलेट नहीं कर सकते हो। रूटीन एक ऐसी चीज़ है जो आपको सिर्फ खुद ही बनानी पड़ती है, उसमें कोई आपको हेल्प नहीं करेगा। आप देखो कि आपको पढ़ने की टाइम कब आपको ज़्यादा मिल रही है, कम मिल रही है, उस हिसाब से आप रूटीन बनाओ। बहुत लोग ऐसा करते हैं कि सब्जेक्ट वाइज रूटीन बनाते हैं, जैसे कि संडे को मैथ्स दो घंटे पढ़ना है, इंग्लिश तीन घंटे पढ़ना है, रीजनिंग दो एक घंटा पढ़ना है, जी के आधा घंटा पढ़ना है, ऐसे करते हैं।
फिर अगले दिन थोड़ा सा चेंज, ऐसे करके मतलब पूरे week wise hour wise routine बनाते हैं वो। आप ही बताओ कि कभी मान लीजिए आपको कुछ काम आ गया, आप चले गए बाहर, आपका रूटीन डिमोलिश हो गया, किसी फंक्शन में चले गए, रूटीन आपका डिमोलिश हो गया। और रूटीन अगर डिमोलिश होता है तो कॉन्फिडेंस में कमी होती है। और मैंने आपको कहा है कि सीजीएल जो एग्जाम है वो कंप्लीटली रूटीन मतलब कॉन्फिडेंस का खेल है, कॉन्फिडेंस आपका टूटना नहीं चाहिए। इसीलिए मैं आपको ये कहूँगा दोस्तों, कभी भी वो पेपर वाला रूटीन कभी मत बनाना, कभी मत बनाना, वो टूटता ही टूटता है, कोई आज तक उसको फॉलो नहीं कर पाया है। डेली वाइज रूटीन बनाओ। आज रात को अगर आप सोने जा रहे हो तो कल का रूटीन बनाओ कि कल मुझे क्या क्या करना है, क्या क्या पढ़ना है। और our wise routine नहीं बनाओ, टॉपिक वाइज रूटीन बनाओ कि आज मुझे ये टॉपिक पढ़ लेना है, कल मुझे ये टॉपिक पढ़ लेना है, जीके में ये टॉपिक पढ़ना है, टॉपिक वाइज, our wise बिल्कुल नहीं। तो जो पेपर का रूटीन बिल्कुल नहीं बनाना है और अगले दिन की रूटीन आज रात में सोते वक्त बनानी है कि, और वो भी टॉपिक वाइज, our wise नहीं। मैं आपको ये अश्योर करता हूँ कि आप कॉन्फिडेंस फील करोगे और डेफिनेटली आप बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करोगे। दोस्तों जब रूटीन की बात आती है तो ये सबसे पहली बात दिमाग में आती है कि कितने घंटे पढ़ने से होगा, मैथ्स कितने घंटे पढ़ना है, इंग्लिश कितने घंटे पढ़ना है, वो सबके लिए अलग है। अगर आपका मैथ्स अच्छा है तो मैथ्स को थोड़ा आप कम टाइम दे सकते हो, इंग्लिश आपका वीक है इंग्लिश को ज़्यादा टाइम दे सकते हो, या मैथ्स आपका वीक है तो मैथ्स को ज़्यादा टाइम दो। जीके में आपको बहुत ज़्यादा डर लगता है तो जीके को जीके को ज़्यादा पढ़ो, जिसमें आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है उसी को पढ़ो। अगर जीके टफ लगता है उसी को पढ़ो, वो आपको वो डेयर बना लो, और डेयर जो है वो ईगो से कनेक्टेड होता है, और अगर ईगो पे कोई बात आपकी आ जाती है तो वो आपको सबसे ज़्यादा मोटिवेट करती है। तो जो सब्जेक्ट आपको टफ है उसको डेयर बना के उसे पढ़ो, डेफिनेटली आप उसमें इंप्रूव करोगे। आवर्स मैटर नहीं करते हैं। कोई ऑफिस जा रहा है बंदा, मैंने उसको देखा है तीन चार घंटे, मेरे रिलेटिव मेरे रिलेटिव हैं अभी, मैं कल ही उनसे मिला हूँ, और वो फुल टाइम जॉब करते हैं, ठीक है, नाइट शिफ्ट भी होती है, डे शिफ्ट भी होती है, चेंज होती रहती है उनकी, और उन्होंने तीन चार घंटे मात्र पढ़ के, उन्होंने सिर्फ लास्ट के दो तीन महीने तीन चार घंटे पढ़ के उन्होंने S S C C G L crack किया है। हाँ, उन्होंने पहले कुछ तैयारी कर रखी थी पी ओ की, कैट की, उनका बेनिफिट उन्हें मिला होगा, लेकिन सिर्फ तीन चार घंटे भी उन्होंने पढ़ के सीजीएल क्रैक किया, ठीक है। तो मैटर नहीं कि आप दस घंटे पढ़ो, बारह घंटे पढ़ो, इसका कुछ नहीं होता है। प्रोडक्टिविटी तीन, आप उस बारह घंटे में क्या पढ़ रहे हो, आठ घंटे में क्या पढ़ रहे हो, छः घंटे में क्या पढ़ रहे हो। फिर भी अगर मैं ऑन एन एवरेज बताऊं तो पाँच से छः घंटे का आउटपुट रखो, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर पाँच छः घंटे आप लोग, अगर आप एवरेज बंदों की मैं बात कर रहा हूँ कि पाँच छः घंटे में अगर आप नहीं पढ़ पा रहे हो तो आपको बहुत ज़्यादा इशूज़ फेस करने पड़ सकते हैं। बाद में आपको लगेगा कि यार मैं पढ़ सकता था, इसलिए टाइम थोड़ा मैनेज करने की कोशिश करो और पाँच छः घंटे कम से कम कोशिश करो कि आउटपुट मैं दे दूँ। अगर आपकी मजबूरी है, बहुत ज़्यादा काम है, तो मैं विश्वास दिलाता हूँ तीन चार घंटे पढ़ के भी आप सीजीएल क्रैक कर सकते हैं। आपको बिल्कुल भी हताश या निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। एसएससी सीजीएल हर एक बंदे के लिए है जो सरकारी जॉब लेना चाहता है। अब प्राइवेट जॉब कर रहा हो, पार्ट टाइम जॉब कर रहा हो, किसी के लिए जॉब कर रहा हो, कॉन्ट्रैक्ट पे जॉब कर रहा हो, डजेंट मैटर एट ऑल। दोस्तों एसएससी में पहले आपको प्री का एग्जाम होता है, तो प्री के एग्जाम के लिए मैं आपको कहूँगा कि आप ज़्यादा टेंशन मत लीजिए।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे आप फोकस कीजिए, प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पेपर्स आए हैं रिसेंट में पिछले दो तीन सालों में उन्हें फोकस कीजिए और उसी के टाइप से अपनी पढ़ाई को बनाइए। आपको प्री में बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि ये क्या हो जाएगा वो क्या हो जाएगा। उसके लिए आपको मेंस के लिए तीन महीने का वक्त मिलता है, तो आपको बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। प्रीवियस ईयर पे फोकस कीजिए सबसे ज़्यादा। और मैं आपको बता दूं कि इंग्लिश जो है वो बहुत आसान आती है एस एस सी में, हर साल आती है, इस साल भी आएगी ही आएगी। तो इंग्लिश के लिए आप बहुत ज़्यादा ना डरें, सिर्फ प्रीवियस ईयर बनाइए और एक ग्रामर की बुक कोई फॉलो कर लीजिए। नीतू सिंह की बुक है, एस पी बख्शी की बुक है। रेन मार्टिन फॉलो मत करिएगा क्योंकि टाइम कम है, अब उतना डिटेल में पढ़ने का आपके पास टाइम नहीं है। प्रीवियस ईयर फोकस कीजिए मोस्टली इंग्लिश में और मैथ्स में भी, ठीक है। लेकिन मैथ्स में थोड़ा सा आपको इंसाइट डेवलप करना पड़ता है, you know calculation develop करना पड़ता है, तो वो थोड़ी अलग चीज़ होती है। इंग्लिश जो है बहुत ही आसान है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के दो तीन सेट अगर आप लगा भी लगा लो तो भी आप अच्छा खासा स्कोर कर लोगे। Out of twenty five question twenty four question या ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन अटेम्प्ट करना बहुत आसान होता है इंग्लिश में। मैथ्स पिछले एक दो साल से थोड़ी सी कैलकुलेटिव आ रही है, तो उसमें नंबर्स ऊपर नीचे हो सकते हैं, इसलिए मैथ्स के लिए बहुत ज़्यादा आपको डरने की जरूरत नहीं है। जितना आपसे हो सके उतना ही करिए, थोड़ा सा मैथ्स को ज़्यादा टाइम दीजिए इंग्लिश के रिस्पेक्ट में। दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि जो आखिरी के तीन चार महीने हैं आपके पास सीजीएल की तैयारी करने के लिए, मैं आपको कहूँगा कि प्लीज़ इन तीन चार महीनों के लिए थोड़ा सा खुद पर कंट्रोल कर लीजिए। किसी ने बड़े आदमी ने मुझसे कहा था कि जो खुद पे राज कर लिया वो असली राजा है, राजा है ना कि जो दूसरे पे राज करे वो राजा है, ठीक है। तो अगर आप खुद पे राज कर लो, अपने अपनी जो आपकी you know मन बहुत चंचल होता है, आगे पीछे आपको लेके जाता है, अगर मन पे आप कंट्रोल कर लो, आपको मन कर रहा है अभी वीडियोस देखने के, फ़ोन देखने का मन कर रहा है, फ्रेंड से बात करने का मन कर रहा है, उनके साथ घूमने जाने का मन कर रहा है, कुछ खाने का मन कर रहा है, उसमें थोड़ा आपको कंट्रोल करना है इन तीन चार महीने, ठीक है। अभी आपको सिर्फ ये करना है कि मुझे सीजीएल निकालना है, सीजीएल निकालना है, सीजीएल निकालना है, तीन चार महीने तक ये जाप बना लो, ठीक है। खुद हर चीज़ें मतलब लाइन में इन ऑर्डर आने लगेंगी, ठीक है। तो इसीलिए मतलब ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा आपको सीरियस यहाँ होना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा कैजुअल होने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा you know मतलब खुद पे लगाम, मतलब that is the key करना पड़ता है। मैंने भी किया था, बहुत तकलीफ होती है शुरू में, लेकिन अगर आप दस पंद्रह दिन कर लोगे ना तो फिर आपको मज़ा आने लगेगा, इंजॉय करोगे प्रिपरेशन को कि मैं कुछ पढ़ रहा हूँ, कुछ कर रहा हूँ, कॉन्फिडेंस आएगा अंदर से। तो इसीलिए इन आखिरी के तीन चार महीने खुद पे लगा दो यार, अब पता नहीं ये तीन चार महीने फिर आपको कब मिले, कोई नहीं कह सकता है। अब दोस्तों ये जो आखिरी पॉइंट है सबसे इंपॉर्टेंट है और वो है कि first time is the best chance, ठीक है। अगर आप पहली बार सीजीएल दे रहे हो तो आपके लिए सीजीएल निकालने का ये सबसे अच्छा मौका है। इतना अच्छा मौका फिर को फिर आपको कभी नहीं मिलेगा। इसलिए दोस्तों ये सोचते हैं बहुत लोग कि अच्छा इस साल नहीं तो अगले साल, उसके अगले साल नहीं उसके अगले साल, तो ये कब कब कैसे टाइम बीतता चला जाएगा, चार साल पाँच साल छः साल हो जाएंगे, किसी को पता भी नहीं चलेगा। इसलिए सीजीएल निकालने का फर्स्ट टाइम सबसे अच्छा, और ये लॉजिक है इसके पीछे कि जब आप पहली बार किसी चीज़ को पढ़ते हो तो आप बहुत ही फ्रेश माइंड से पढ़ते हो, दूसरी बार पढ़ोगे तो बोर हो जाओगे। एक तो ऐसे ही सीजीएल का जो सिलेबस है बहुत बोरिंग है, बहुत ही ज़्यादा बोरिंग है, तो लोग बहुत ज़्यादा बोर होते हो। इसलिए अगर आप फर्स्ट टाइम में निकाल लो तो वो सबसे अच्छा होता है। फिर आप तो फिर तो आप बोर होते जाते हो, फिर तो आप रट रट की चीज़ें आओगे वहाँ पर इंप्लीमेंट करने के लिए एग्जाम्स में।
तो इसलिए मैं आपको कहूँगा कि थोड़ा सा फर्स्ट टाइम है, थोड़ा सा खुद पे कंट्रोल कर लो और एफर्ट लगा तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि इससे अच्छा चांस आपके पास फिर कभी नहीं आएगा। इसीलिए सी जी एल बहुत अच्छी अच्छी जॉब आपको प्रोवाइड करता है और इस बार एस एस सी ट्रैक पे भी है, टाइम से एग्जाम ले रहा है, रिजल्ट भी पब्लिश कर रहा है, तो अब वैसी कोई स्कैम वगैरह उतना कोई टेंशन नहीं है, आराम से आप फॉर्म भर सकते हैं सी जी एल का। तो बस दोस्तों एक छोटी सी वीडियो थी, स्ट्रेटजी नहीं थी, बस मैंने आपको थोड़ा सा गाइड कर दिया कि आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना है। स्ट्रेटजी आपको जो फॉलो करनी है, जिससे जिसकी फॉलो करनी है, जैसे फॉलो करनी है करिए, बस इन चीज़ों का ख्याल ज़रूर से ज़रूर रखिएगा। दोस्तों मैं हूं Weeshal Singh, बहुत ही जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।